हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो का टॉपिक है boss. सीधा बिना किसी भूमिका के आज हम लोग boss पे बात करेंगे। बड़ा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, मैं बोलना नहीं चाहता, इतना कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, लेकिन मन में है इसलिए बोल रहा हूँ। हर व्यक्ति अपने boss का सामना तो करता है, जो boss होता है उसका भी कोई boss होता है। कंपनी में, जॉब में, ऑफिस में, हर जगह कहीं ना कहीं आपको अपने boss का सामना करना पड़ता है। तो एक बड़ी पुरानी कहावत है, boss is always right. किस किस को लगता है कि boss is always correct? जिसको लगता हो इसको लाइक ज़रूर कर देना। बात आज बता रहा हूँ बहुत बड़ी, कॉन्सेप्ट समझना। अच्छा, इससे पहले कि मैं boss के बारे में कुछ बोलूँ, मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ, आप कहानी से समझ जाओगे। एक कंपनी का boss, जूनियर मैनेजर और सीनियर मैनेजर, तीन लोग एक मीटिंग के लिए जा रहे थे पैदल पैदल। तो उनको रास्ते में ना एक चिराग मिला। वो चिराग के कॉन्सेप्ट तो कहानी तो पड़ी होगी, अलादीन का चिराग। चिराग मिला तो उस चिराग को रगड़ा यार, तो उससे ना एक जिन्न पैदा हो गया। कहानी समझ लेना, उससे एक जिन्न पैदा हो गया। अब जिन्न ने बोला कि देखो, यूजुअली तो मैं सबकी तीन इच्छाएं पूरी करता हूँ, तुम क्योंकि तीन लोग हो तो अपनी एक एक इच्छा बता दो। अब क्योंकि boss यार, boss सबको लगता था हमारा boss बढ़िया है, तो इतने तपाक से सीनियर मैनेजर सबसे पहले बोला, सर मुझे सिंगापुर जाना है, मेरा अरेंजमेंट करो। मैं जिन्न तो जिन्न है, तो तुरंत विमान बुला दे, बोले सही सीनियर मैनेजर सिंगापुर। अब सीनियर मैनेजर सिंगापुर तो यार जूनियर वाला चुप थोड़ी रहेगा। जूनियर वाला बोला मुझे समुद्र किनारे जाना है, गर्मी बहुत है, मुझे भेजो समुद्र के किनारे। अब भैया उसे ही भेज दिया। अब boss से बोला आप, boss बोला साढ़े बारह बजे मीटिंग है, मैं चाहता हूँ ये दोनों बेवकूफ़ साढ़े बारह बजे मेरे कैबिन पे हो। समझ में आ गया boss का कॉन्सेप्ट। तो सबसे पहले boss को सबसे पहले बोलने दे। आप किसी मीटिंग में बैठे हो ना, कहीं भी काम करते हो, अगर आपका boss है ना तो boss को सबसे पहले बोलने दो, भैया तुम क्या बोलोगे उसी के इर्द गिर्द बोलो, उल्टा सीधा बोलने की हरकत मत करना। मुझे महाभारत में भीष्म पितामह जी का कैरेक्टर बहुत बढ़िया लगता है भाई। वो तो आप सबने सुना है कि अपने फादर की वजह से उन्होंने कहा था कि मैं शादी नहीं करूँगा और सिंहासन की रक्षा करूँगा, जो सिंहासन पे boss बन के बैठेगा मैं उसमें अपने पिता की छवि देखूँगा और उन्हीं की आज्ञा का पालन करूँगा। तो ना चाहते हुए धृतराष्ट्र को राजा बनाया गया और धृतराष्ट्र ने कई सारे ऐसे डिसीजंस लिए जो उनको मान्य नहीं थे, लेकिन मानने पड़े, उन्होंने माना। जब युद्ध चल रहा था तब भी वो दुर्योधन से असहमत थे, लेकिन दुर्योधन की तरफ से युद्ध कर रहे थे। मुझे बहुत बढ़िया लगता है भीष्म पितामह का कैरेक्टर इस टाइम पे।
तो क्योंकि उनके पांडव भी उनके प्रिय थे तो पांडवों को भी वो मारते नहीं थे, बस युद्ध करे जा रहे थे, सेना वेना मार रहे थे। तो लेकिन जब नहीं जीते जा रहे थे तो कृष्ण जी ने कहा भाई ऐसे काम नहीं चलेगा, रास्ते से हटाना पड़ेगा। तो युधिष्ठिर बोले क्या करें? बोले देखो यार प्रिय तो तुम्हारे में तुम्हारे दादाजी हैं, जाओ इनसे पूछो कॉन्सेप्ट क्या है। तो गए, कृष्ण जी के साथ गए। तो भीष्म पितामह ने बोल दिया कि मैं तुम्हारी तरफ से युद्ध तो कर नहीं सकता और मुझे मारने की युक्ति कृष्ण को पता है, कृष्ण जी को पता है, वो कर लेंगे कल। इसे कहते हैं लॉयल्टी और अपने boss के प्रति निष्ठावान होना। उन्होंने पहले अपने boss की सुनी, उसके बाद वो बोले। तो आप अगर एक अच्छा सर्वाइवल चाहते हैं अपने सेक्टर में, अगर आपके ऊपर कोई boss है, आप ही boss हैं, that is something different. अगर आपके ऊपर कोई boss है तो पहले उसे बोलने दें और उसके इर्द गिर्द ही बोलें।